संख्याओं और अक्षरों से बने पैटन Number and Alphabet Patterns इस विडियो में हम कुछ ऐसे पैटन के बारे में सीखेंगे जो संख्याओं और अक्षरों से मिलकर बनते हैं और हम अपने लियम बना कर पैटन बनाना और उन्हें आगे बढ़हना सीखेंगे चलिए चलकर देखते हैं कि ये चारों दोस्त क्या कर रहे हैं अरे तुम सब ने देखा हमारी परिक्षा की सूची आ गई है हाँ अब फिर से रातों को जाकर पढ़ना पढ़ेगा मेरी सीट कक्षा लाब एक में है मेरी भी उसी कक्षा में है मेरा लेक्चर रूम दो में है और मेरी लेक्चर रूम तीन में वाँ फिर से नंबर और अल्फबेट एक साथ तुम्हें याद है जब हब स्कूल में होते थे तो हमारे कक्षा के नाब कैसे दिये गए थे हाँ हाँ वन ए वन बी वन सी और वन डी फिर दो ए, दो बी, दो सी, दो डी हाँ बारी तक सभी कक्षाओ के ऐसे ही दबर और अल्फबेट के साथ दाब थे यह कितना सुन्दर एक पाटर्न बन जाता है हाँ ये तो मैंने कभी सोचा ही नहीं था क्या तुमने कभी ऐसे नंबर और कहीं देखे हैं? बच्चों, आप भी विडियो को रोक कर ऐसे पाटर्न सोच सकते हैं बस की सीटों पर सिनिमा हॉल की सीटों के नंबर बहुत खूब आज मैं तुमें एक पाटर्न देती हूँ देखो तो तुम इसको आगे बढ़ा सकते हो या नहीं पहले हम इस पाटर्न का नियम ढूनते हैं बच्चों आप भी विडियो को रोक कर इस पाटर्न का नियम सोच सकते हो हम पहले है नंबर एक फिर आल्फबेट ए को एक बार लिखा है उसके बाद नंबर दो फिर आल्फबेट बी को दो बार लिखा इसका नियम हुआ अल्फबेट को संख्या के मुताबिक उतनी बार लिखना एक दब सही काब दी तो इस नियम के अनुसर पहले रिक्स्तान में हम सी को तीन बार लिखेंगे सही फिर आएगा नंबर चार और हम दी को चार बार लिखेंगे सही उत्तर यह तुमने बहुत अच्छा पार्टन बनाया है धद्यवाद अगर मैं अल्फबेट को इस क्रम में लगाऊ एक को दो, बी को एक, सी को चार, बी को तीन इत्यादी तो लेटिस गो होम को नंबर कोड में कैसे लिखेंगे पहले हम तुम्हारे दिये गए क्रम को पूरा करते हैं इसके लिए आगे E के लिए 6 और S के लिए 5 नंबर कोड होगा ऐसे ही G के लिए 8 और H के लिए 7, I के लिए 10 और J के लिए 9 नंबर लिखेंगे यहां हम अल्फबेट को सीधा उनके नंबर कोड में ना लिखकर अल्फबेट के जोड़े बनाकर उनके नंबर कोड को बदल कर लिखेंगे जैसे A के लिए 1 होना चाहिए और B के लिए 2 लेकिन A और B के जोड़े बनाकर हमने उनके कोड को बदल दिया तो A के लिए हो गया 2 और B के लिए हो गया 1 इसी तरह C और D के कोड को भी बदल कर लिखा गया है और इसी क्रम में हम सभी आलसबेट को नंबर कोड में लिखेंगे हाँ ये है भोलू का क्रम लेट होगा 11 है उद्दीश अस होगा 22 बीश गो होगा 8 सोला होब होगा 7 सोला चौदा च्छै तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही इस विडियो में हमने कुछ ऐसे पैटर्स के बारे में सीखा जो संख्याओं और अक्षरों दोनों से मिलकर बनते हैं और हमने अपने नियम बनाकर पैटर्न बनाना और उन्हें आगे बढ़हना सीखा एतनां सीखा लन लो लो बनाती हुआ से उन्हें घंपए़ खेटर्सि के लिए